आज हम बनाएंगे बीन्स की सबजी हाई फ्लेम पर कुकर रखा है इसमें एक टेबल स्पून तेल डालेंगे तेल गर्म हो गया है गैस की फ्लेम मीडियम पर रखेंगे इसमें तीन हरी मिर्च और छे क्रश की हुई लहसुन की कलियां डालेंगे लहसुन पक गया है इसमें एक बड़ा कटा प्यास डालेंगे प्यास थोड़ा गुलाबी होने तक पकालेंगे प्यास पक गया है, स्वादानुसर नमक, थोड़े करी पत्ते और एक छोटा कटा तमाटर डालेंगे तमाटर सॉफ्ट होने तक पका लेंगे तमाटर सॉफ्ट हो गया है, इसमें पाव टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, मिक्स करेंगे ये पाव किलो बिन्स इस तरह काट लिये है, इन्हें आड़ करेंगे एक मिनिट पका लेंगे थोड़ा कटा हरा धनिया डालेंगे दो टेबल स्पून पाणी आड़ करेंगे लीड लगा कर एक सिटी लेंगे एक सिटी हो चुकी है, कूकर का प्रेशर निकल चुका है लीड ओपन करेंगे, बिन्स पक चुके हैं सबजी ड्राय होने तक पका लेंगे सबजी ड्राय हो चुकी है इसमें पाव कप कद्दू कस किया कच्चा नारियल दो टेबल स्पून कुटी हुई रोस्टेट मूंफली और थोड़ा कटा हरा धनिया डालेंगे आधा मिनिट पका लेंगे टेस्टी बीन्स की सबजी रेडी है अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेर और चानल को सब्सक्राइब ज़रूर करें